जैहिन सभी फोजी बंदुओं आप सब पेंसन ड्रा कर रहे हैं और कई कयास भी लगा रखे हैं O.R.O.P. 2 तो आज हम बात करेंगे इस O.R.O.P. के बारे में यानि की One Rank One Pension के बारे में इस पर एक बहुत बड़ा खुलासा होने जा रहा है और मुझे उमीद है हमें यस वीडियो कितना बड़ा हो जाएगा मुझे मालूम नहीं पर आप हमेशा की तरह हमारा साथ देंगे और धायरे के साथ सुनेंगे इस वीडियो में मैं कभर करने जा रहा हूँ इसकी क्या प्रिष्ट बूमी है क्यों यह जरूरत पड़ी थी इसमें क्या-क्या कमिया थी और क्या-क्या करेंट अपडेट्स हैं लिटेस्ट अपडेट्स हैं और एक फोजी बंदूओं को क्या-क्या बिंदूओं को अवस्य ही जानना चाहिए इसके साथ ही मैं यह दावा प्रस्तूत कर सकता हूँ कि इस वीडियो में जो भी जानकारी मैं प्रस्तूत करूँगा यह सब प्रमानिक तत्थों पर अधारित है जिसमें की लगभग नगन्य के बराबर अनुमानित डाटा को मैं प्रस्तूत करने का प्रयास करूँगा तो आए हम प्रारंब करते हैं इस OROP की डिफनीशन से ही जैसा कि हम सब जान चुके हैं वन रैंक वन पेंशन यह कब हुआ यह दावा प्रस्तूत करता है एक ही तरह का यानि कि समान एमाउंट आफ पेंशन मिलेंगे किसे तो जो सेम रैंक के जो हैं और सेम क्वाइलिफाइं सर्विस के हैं इसके लिए इरिस्पेक्टिव आफ डेट आफ रिकूटमेंट है या डेट आफ रिटायरमेंट है या किस रेजिमेंट से हैं किस सर्विसेस से हैं यानि कि आर्मी से हैं एर फोर्स से हैं नेवी से हैं तीनों सर्विसेस के आल रैंक का स्ट्रक्चर जो एक्य चुके होंगे कि समान rank को समान pension समान equivalent qualifying services को मिलना है तब हम आगे की बात अब प्रारंब करते हैं आगे की बात प्रारंब करें इसते पहले थोड़ी सी आपको हम इसके background इतिहास पर भी एक जलक में दिखा दू ओर ओर ओपी की जरुवत क्यों पड़ी थी तो अगर आप इस प सरकार के द्वारा ततकालीन सरकार कबकी 1973 की यह pension की मात्रा को reduce करने के लिए defense veterans के लिए जिनकी की pension पहले 70% of their involvement आते थे उन्हें 50% reduce कर दिया गया 1973 से Central Government जो ततकालीन था मैं नाम लेना नहीं पसंद करूँगा उनके द्वारा घटा दिया गया और यह काम हुआ बगार संपर्क किये किसी भी defense forces के और इसके कारण उनके moral पर एक बहुत वड़ा attack हुआ और इस unilateral decision के कारण ही इस O.R.O.P. का जो concept है यह पाइदा हुआ जो agitation उस टाइम उसी का नाम दिया गया O.R.O.P. तो यह आप समझ सकते हैं कि यह agitation जो है 40 साल से भी ज्यादा पुराना है O.R.O.P. का जो नए बंदे हुँगे इन्हें नहीं मालूम होगा तो यह मालूम कर लिजिए इस चीज की जो O.R.O.P. है सही तरह से मिले इसके लिए हम स से अपने agitation को प्रारंभ किये थे इसके लिए कई रहलियां की गई थी जिसके लिए O.R.O.P. के लिए जन जन को पहले तो जागरत करना था किया क्या है इसके क्या लाब है किस तरह से सरकार पर दवाब बनाया जाए इस तरह की तमाम रण नीतिया हुई और फाइनली उन कारण ही U.P.A. government जो उस टाइम ततकालीन थी 26th February 2014 को in principle sanction कर दिया था और अब जो ततकालीन प्रधान मंत्री है उस समय 15th September 2013 को इन्होंने PM बनने से पहले उस टाइम ये PM कंडिडेचर में थे अपने एक चुनाओ के रैली में इन्होंने वादा किया था रिवारी में कि हम U.R.O.P. को लागू करेंगे और जैसे N.D.A. government ने 26th मई को 2015 को सपत ग्रहन किया इसी तरह से हमारे भिटनर बंधू की उमीदे बढ़ गई कि अब चुनाओी वादा U.R.O.P. का लागू करना जल्द ही लागू हो जाएगा और हम लोग बड़े ही धायरे पुर्वक इंतजार कर रहे थे पर हुआ क्या सरकार की तरफ से बड़ी ही उदासी पूर्ण रुख दिखाई गई शुरुआत में उन्हें जो वादा किया गया था वह U.R.O.P. लागू नहीं किया गया फिर से सभी भेटरन बंधू ने गोल बंधी होकर कई तरह की में रिलीज करने के लिए U.R.O.P. के लिए किये और तब उसी दवाब में गवहमेंट को डिसीजन लेना पड़ा करीब सपत ग्रहन के डेड़ साल बाद तब इन्होंने आदेश जारी किया 7th November 2015 को जिस पर आधारित U.R.O.P. का आगे का कहानिय स्टार्ट हुआ इन्डिये गवहमेंट ने लागू तो किया डेड़ साल के बाद अपने चुनावी वादा को पूरा करने के लिए पर उसका जो U.R.O.P. का एक्चोल परिभासा था वास्त्विक परिभासा उन्हें उन्होंने बदल दिया और इसके कारण कई तरह की एनोमलीज पैदा हो ग का सर्कुलर 555 यह 4th February 2016 को लागू किया जो कि 100 से भी ज्यादा पेज के हैं बड़े बिश्तार में हर तरह के पदों को जो भी टर्म किया गया है टर्म लिया गया उसे परिभासित भी किया है पिडिये को भी इंस्ट्रक्ट दिया है रेकॉर्ड ओफिस को भी दिया है और पे से 45 लेज के अंदर सबी पिडियो को आदेश दिया गया कि आप यथा सिग्र OROP 1 का एरियर लागू करें जो कि सब ही बैंक ने लगभग 16 March 2016 को एरियर जोकि 4 इस्टालमेंट में आने थे 1st एरियर लागू कर दिया गया16 평 подпис िचिं मार्च 2016 को और March 2016 का पेंसन OROP के इन्ह रेट से आना सुरू हो गया लगभग सभी लोगों में खुसी थी इस बात के लिए कि ओर ओपी जो 40 साल से हमारे बंधु बुजुर्ग बंधु ओर ओपी के लिए जो लड़ रहे थे संघर्स कर रहे थे अब उन्हें मिल गया पर उसी ओर ओपी में हर 5 साल के बाद इसे रिव करते हुए 5 साल पर मानी यानि कि उस ही फस्ट ओर ओर ओपी के अनुसार ही इसे फस्ट जुलाई 2019 को अगेन ओर ओर ओपी टू लागू हो जाना था जिसके तहत यह इक्वलाइजेशन कर देना था और गाहमेंट ने क्या किया कई सालों तक यानि कि फस्ट जुलाई 2019 के मैं भी करने के लिए अब यह ओडर का आपको अर ओपी का जो पहला ओडर था यह था मोड यह आपको इसलिए मैं बता रहा हूं और ओपी का इतिहास क्योंकि यहींुए और ओ डूहर आने जा रही है भारत सरकार यह अमोड इलेटर नमबर था ट्वल वाइवन जो टेवल फिक्सेशन हुए थे, उसके लिए जो गाइड लाइन आये थे, M.O.D. के लेटर थे, 12.1.2014, डी पेंशन पॉलिशी, पार्ट टू डेटर 3.5.2016, यानि कि सर्कूलर 555 के पीछे, दो M.O.D. के लेटर आ रहे थे, अब यही दुहराने जा रहा है फिर से, अब इसमें क्या होगा, जो रिवीजन हुआ पेंशन, यह किया तो गया, 555 सर्कूलर के दौरा, लेकिन यह एक्चुल O.R.O.P. था नहीं, जो कोसियारी कमीटी रिपोर्ट, जिसके आधार पर यह O.R.O.P. बना था, उसके कई रिकमेंडेशन को नजर अंदाज किया गया, और यही कई लोगों ने अध्यन किया और पाया कि कई तरह की इसमें अनुमलीज हैं, और यही बैक्ग्राउंड हो गए O.R.O.P. के, यह सारे जो जंजट आप तमाम देख रहे हैं, जिससे की कई फौजी बन्धूओं में भी नाराजगी है, तब गर्मेंड ने O.R.O.P. को तो लागू कर दिया, पॉलिसी लेटर लागू कर दिया, लेकिन इस लेटर में फ्यूचर के लिए जो वादा किया गया था, वह नहीं किया गया, अब इसे ही लागू करने की क्या क्या कवायत चल रही है, इन ही तथ्यों पर मैं आपको बात करूँगा, तो भारत सरकार की जो अभी ततकाल 23.12.2022 को जो पब्लिक P.I.B. के द्वारा, जो जारी किया गया है मंत्रियों के द्वारा, मंत्रियों के समूह के द्वारा, जिन्हें की स्वायम परधान मंत्री ने कैबिनेट अप्रूबल दिया है, उसमें कहा गया है, कि 57,000 करूर खर्च किया गया है, at the rate of 7,123 करूर पर इयर इस आठ साल में OROP के कारण, यानि कि 57,000 करूर का एक बर्डेन गवर्मेंट पर आया है, अब हम आपको बताएंगे कि क्या-क्या कमिया थी OROP 1 में, तो जो ग्रांट हो गया 1 जुलाई 2014 से, इसे तो और पहले से ही लागू होना था, लेकिन ठीक है 1 जुलाई में समझावता हुआ, अब इसके लिए ही एक कमिटी बनी कि क्या-क्या कमिया है, और इस कमिटी जो विटनर के कमिटी थी OROP की कमिया को निकालने के लिए, सरकार के सामने प्रस्तूत करने के लिए, इसकी अध्यक्षता कर रहे थे, मेजर जेनरल सतवीर सिंग सहाव रिटाइड है, जब वन टाइम इंक्रीज दिया गया पेंसन, तो इसमें कई तरह के लेकुना थे, जो की सुईकार नहीं किये जा सकते थे, लेकिन कई तरह की मजबूरियों के बार एकजामिन किया गया, उसके कई तरह के कमिशन एरेर थे और ORP1 को एक्सेप्ट किया गया, एरेर भी जारी हो गया, अब इसी के लिए, वन मैं जुडिसियल कमिशन बैठाया गया, जो की उसके सौट कमिंग, और उसके लिए हटाने क लिए क्या-क्या रेकमेंडेड अनुसंसित सोलूसन है, यह सब किया जाए, ऐसा कमिटी का गठन करने का आदेश दिया गया, पर दिसंबर 2022 तक उस कमिटी जो गठन किया गया था, उसका कोई भी वन मैं जुडिसियल कमिशी, कुछ भी नाम तक नहीं है, क्या हुआ नहीं अब इसके कारण कई तरह की नाराजगी वेटरंस में आई, और तब इन नाराजगी OROP 2 के लिए कई तरह की दवाब बनते रहें, रणनीतियाब बनते रहें, तब जो की 5 साल के बाद OROP का रिवीजन होना था, तब गवर्मेंट को 1st July 2019 से जो 5 साल के बाद करना था, उसक मैं बताता हूँ, लेटेस्ट क्या अपडेट है और करेंट स्टेटस क्या है OROP 2 का, तो इसे रिवाइज करना था, इंप्लिमेंट करना था, 1st July 2019 से, ये तो आप समझी गया, अब इसकी जो इथा स्थिती मैं बताता हूँ, कि ओथिरिटी जो इससे कंसर्ण ओथिरिटी है कोई भी एक्सन नहीं लिये थे, 2nd OROP को कोई भी सरकार के द्वारा एक्सन नहीं लिया गया, 1st July 2019 के बाद, तब हमारे भेटरंस बंधू हैं, इन्होंने अनरेवल सुप्रीम कोट को पहुचा, और तब एक बहुत लंबी संघर्स के बाद, अनरेवल सुप्रीम कोट ने आ 2nd OROP को लागू करने के लिए 3 महीने के अंदर जल्द से जल्द अपनी प्रकिरिया समाप्त करें, और वह डेट खत्म हो रहा था 15 जून 2022 को, अब 16 जून 2022 को गह्मेंट ने फिर से अप्रोच किये अनरेवल सुप्रीम कोट को कि future फिर 3 मंस को हमें दिया जाए, हमने काम नह नहीं कर पाया है, 15 सेप्टमबर 2022 तक उन्होंने एक्स्टेंड कर लिया, और वह अनरेवल सुप्रीम कोट के द्वारा ग्रांट भी कर दिया गया, अब यह तो वेटरन कम्यूनिटी के लिए बड़ा ही दुखद घटना हुआ कि 2 बार 3-3 महिना का मिल गया, अब 2nd OROP जो ह यानि क्या आप कह सकते हैं, cold storage में डाल दिया गया, अब 3 महिने extension फिर से मांगने का प्रयास प्रारंब होने लगा, और तब 2nd OROP को implement करने के लिए जो लास्ट डेट था, सप्टमबर में जो दिया गया, 15 दिसंबर 2022 था, इस बीच हमारे भेटरन्स बंधूने भी बहुत संघर्स किया, और लास्टली, इसको government agency की failure कर सकते हैं, कि PCDA इतनी बड़ी संस्था काम कर रही है, CGDA इतनी बड़ी संस्था काम कर रही है, मोडी काम कर रही है, तो कहीं ने कहीं attitude का समस्या है, कि उन्होंने ध्यान नहीं किया, या आप कह सकते हैं, कि प्रजातंत्र में लोक तरह के चुनावाते हैं, उन सबों से भी जोड़कर ऐसा कयास लगाया जा रहा, कि इसे unnecessarily drag किया जा रहा है, honeymoon period से last में खीच कर लिया जा रहा, ताकि कई लोगों का ऐसा मानना है, कि इसे राजनितिक लाभ लेने के लिए भी इसे drag किया जा रहा है, अब कितना सच्चाई है यह सब की सत्यापना आपके उपर है, आप सत्यापन इसे कीजिए अपने ग्यान के आधार पर, अनुभव के आधार पर, तो यह 15 दिसंबर को अब यह लागू हो जाना था, लेकिन एक सप्ताह पहले तक कुछ भी नहीं किया गया, इसके लिए लोगसभा में भी कई questions किये गये थे कई MP जो की veterans के लिए काम करते हैं, उनके लिए उसमें से एक unstard question जो है, 2288 जो की 29th July 2022 को एक माननी है, लोगसभा के सदस्य के द्वारा पूछा गया था, 9th session जो 17th लोगसभा भी चल रहा उसमें पूछा गया था, उसके जवाब भी दिया गया, लेकिन वही कोई संकल्पित जवाब लोगसभा में नहीं दिया गया, अब union government ने approve कर दिया, revision of pension जो की आम फोसेस family pensioner के लिए है, ये 1st July 19 से, कैसे, यह approval आया मीडिया के सामने, अभी तक मीडिया के ही P.I.B. के website में दिया हुआ है, जो की 23rd December 2022 को Friday को जारी किया गया था, मंतरियों के द्वारा, जो की स्वायम परधान मंतरी की अध्यक्षता में committee हुई, और इसे in principle sanction कर दिया गया, वारोपी 2 का, पर वह जो table दिया गया, later दिया गया, उसमें कई rank missing है, और हम सब जानते हैं, कि हमारा rank, वही rank अलग-अलग qualifying service में है, हमारे group है, X है, Y है, officers के case में अलग-अलग core हैं उनके, medical core के अलग होते हैं, artillery के अलग होते हैं, इस तरह से उनके rank structure सेम होते हुए, qualifying अलग होंगे, group अलग होंगे, regiment अलग होंगे, इस तरह से अलग-अलग structure, MNC का अलग table आता है, इन सबों को नजर अंदाज करते हुए, एक अदभूत table दिया गया, जो उनने कई कमिया हैं, पहली कमिया तो यही है कि 1st July 2019 से एक basic दिखाया गया, दुसरा 1st July 2021 से दिखाया गया, तो कई लोग यह कयास लगा रहे हैं, कि पहला basic revision मेरा July 2019 से होगा, दुसरा 21 से होगा, हलाकि जब P.I.B. को पता लगा कि कुछ चूक हो चुकी है, तो उन्होंने इस column को हटा दिया 2021 वाले को, काईदे से इन सभी table जो अभी जारी किया गया है 23rd December को, इससे एक अनुमान लगाया गया है कि अगला budget जो आ रहा है 23-24 में, इसमें कितना खर्च किया जाएगा, अगर आप लेटर को देखें, बारिकी से पढ़ें, तो उसमें खर्च का ही focus किया है कि अनुमानित budget कितना आएगा, क्योंकि 22-23 में तो budget allocation इसके लिए वा रोपी टू के लिए हुआ नहीं था, अब इसे होना है 23-24 में ही, वहीं पर budget allocation के लिए कितना extra expenditure का आएगा burden, इस चीज़ का एक मुआइना लगाया गया है, इससे यह नहीं लगाया जा सकता कि कब मिल क्योंकि उसमें date नहीं दिया गया, हाँ इतना जरूर बताया गया है कि पुर्वत चार installment में ही दिया गया, 1st July 2019 से ही रहेगा, अब इसमें मैं बताऊं OROP2 में कौन-कौन beneficiary होंगे, तो जो retire हुए हैं 30 June 2019 तक उन्हें इस OROP2 का benefit मिलेगा, अब benefit के तहत क्या रासिया होगी तो आप यहां देख लिजिए कि 16 से 19 यानि कि 2 से 3 increment का जो हमारे बराबर equivalent ड्रा कर रहे हैं in service, तो 2 से 3 increment अवस से ज़्यादा ले रहे हैं, तो 3 increment तो मोटा-मोटा आप कही सकते हैं कि इतना आपको अवस से इसका benefit होने जा रहा है, इस Mbit में पिछले OROP में करीब 20 लाग कभर हुए थे, इसमें 25.13 लाख कभर होने जा रहे हैं, अब यह कौन सा base year होगा, तो इसके लिए 2018 में जो हमारे सेवा रत हैं, जो फौजी बंधू, उनकी जो मिल रही है involvement, उसका average हमें दिया जाएगा, यानि कि minimum, maximum का दिया जाएगा services wise, अब इसके OROP 2 का structure table की अगर बात करूं, तो इसमें उसी तरह का table होगा, जैसे पहले आते थे, यानि कि हर category का अलग, अलग, category का मतलब, X होगा, Y होगा, qualifying, services होंगे, उसके लिए ही disability होंगे, war injury के होंगे, सारे category यहां भी कभर होने जा रहे हैं, अब मैं बताऊं कि इसकी applicability क्या होगी, OROP 2 की, और इसके range क् तो इसमें मैं आपको एक line अगर बोलूं, तो इसमें सभी pensioner और सभी family pensioner आएंगे, कौन-कौन, सभी का मतलब, जो retire हुए हैं, discharge हुए हैं, invalidated out हुए हैं, from services, या उनकी मिर्तिव हो गई है in service, या after retirement, किस rank में, commissioned officer रहे हो, JCO रहे हो, या others रहे हो, या non-combatant enrolled, जो NC होते हैं, किस के होंगे, army के होंगे, navy के होंगे, air force के होंगे, defense security cops के होंगे, territorial army के होंगे, जो भी 1st July 2019 को pension के लिए दावेदार हैं, यानि कि जिनको 1st July 2019 को pension मिल रहा, ये सब category के लिए, उन सब को मिलेगा, इसमें अगर मैं थोड़ी सी गहराई में जाओ, तो इसमें retiring pension होंगे, service pension हो service element of disability pension इससे effect हो रहा, service element of war injury जो है, वो भी होगा, invalid pension कई, एक साल, दो साल, पांस साल में invalidate out हो जाते, family pension के लिए जैसा आप जानते होंगे, दो तरह का rate होता है, पहला होता ordinary family pension, यानि कि 60% ही मिलते हैं, और दुसरा होता enhanced rate, जो कि full pensioner का rate होता, तो ये दोनों effect होंगे, family pension मे special family जिनें मिल रही है, वो भी होंगे, special dependent family, चाहे उनके संतान के हों, disabled संतान या माता पिता हों, इस तरह के case को भी यहाँ benefit मिलने जा रहा, दूसरा second line award of special family pension, वो भी इसके benefit होने जा रहे हैं, liberalized family pension के तहत भी है, liberalized dependent pension जो है, उन्हें भी लाप मिलेगा, और second life award of liberalized family pension है, उन नहें भी मिलेगा, disability element of disability pension है, वो भी rate enhance होने जा रहा, इसके साथ ही war injury of element of war injury pension जो discharge हुए थे, और war injury element of war injury pension जो invalidate आउट हुए थे, जो pre 1st June 1953 के discharge personal है, TA personal है, और non-competent in role, जो NCE है, of regular army, air force, वेगरा के, जो drying pension है, 1st July 2014, तो यह तो इसका range है, अब यहां बता दू कि TA personal का मैंने नाम लिया, तो यह TA personal के लिए मैं भी सेस बता दू, हमारे कई भी विवर हैं, तो उनके लिए TA personal के लिए invalid pension, service element of disability pension, और service pension भी इसमें सामिल किया जाएगा, nature of award, यह सब PPO में mention रहता है, अब यह तो applicability की बात थी, अब मैं non-applicability की बात कर रहा हूं, किन्हें यह नहीं होगा, क्योंकि यही OROP 1 में भी हुआ, तो ऐसी कयास लगाई जा रही है, कि OROP 2 भी इसी तरह का होगा, इसमें reservist pensioner नहीं सामिल होंगे, और जो ex-gracia payment ले रहे थे, इसका revision 1986 से ही केंद्रिय सरकार के पास पड़ा हुआ, कोट में पड़ा हुआ, यह सब नहीं हुआ, और कई तरह के ऐसे pensioner होते हैं, जो UK, HK सारे, KCIOs pensioner हैं, यह भी सामिल नहीं होंगे, इसके साथ ही जो pensioner पाकि तो कितने benefit होंगे, अगर छोटे से सब्द में आप पूछें, चुकि 2 से 3 increment का हो रहा है, तो आप मोटा मोटा 10 से 15% तो मान ही सकते हैं, कि यह आपके pocket में आने वाला है, अब सरकार पर कितना इसका अतिरिक्त भार, आर्थिक भार परने बाला है, जो कि इन्होंने बताया है ततकाल, यह estimated annual expenditure है, जो लागू होने के कारण, यह 8,450 करूर, जो कि 31% एडियरनेस रिलीफ के अमसार जोडा गया है, और area अगर 1st July 19 से लिया जाए, और December 31st 2021 तक लिया जाए, तो इसे calculate किया गया है, 19,316 करूर, जो कि 17% डिये, जो कि कोरना के कारण freeze थे, 17% के कारण, और 1st July 19 से लिया जाए, जून 30, 2021 तक लिया जाए, 31% का, तो यह July 2001 तक, तो area with effect from 1st July 19 से लेके, अगर total 30 June 2022 तक ले रहे हैं, तो यहाँ आजा रहा है, 23,638 करूर, डिये के साथ extra burden, तो यहाँ सब तो calculation किया गया है, budgetary relocation के लिए, जो कि budget, union budget 2023-24 में, यह सब sanction किया जाएगा, तो यह सब है, जो ongoing कर्च है, जो regular कर्च होते रहे हैं, इसके अलाबे हैं, तो यह सब विडियो आपने देखा, सुना, अब आपको, क्या करना है, क्या जानना है, यह सारांस में मैं आपको बता दू, कि सुप्रीम कोट का intervention, हमारे लिए बड़ा ही अहम रहा, दवाब देने पर, सरकार पर, जिसमें कई तरह की संस्थाएं, हमारे वेटरन संस्थाएं ने, गोलवंदी करके, अपना रुपया खर्च करके, चंदा करके, इस तरह से, उन्होंने सेकेंड वारोपी को लिए बड करना है, हमें इन सारी बातों को जानना है, तभी हम समझ पाएंगे, क्योंकि जब तक हम सजग नहीं है, जागरूक नहीं है, अपने अधिकारों के प्रती, तब तक प्रजातंत्र में आप लाभ नहीं लग सकते, क्योंकि प्रजातंत्र में सरकार जो बनती है, हमारे ही पाटी हमारे हित के लिए सोच रही है और हमारा हित आखिर है क्या इनहीं तमाम बिंदूओं पर आपको फोकस करने का जागरुक करने का हमारा उद्देश से है आज हम देख पा रहे होंगे कि काफी यह आगे बढ़ गया है मामला वरोपी टू का जहां की टेवल भी जारी किय गया है आप देख पाए होंगे जिसमें की कई तरह के नॉमली है सिपाही है नायक है है वलदार है नायब सुवेदार है सुवेदार मेजर है और उसके बाद सीधा मेजर है जो ओनरी रैंक्स हैं यह सब नहीं है और उन्हें भी क्वाइलिफाइंग सर्विस नहीं दिया गय यह एक estimated है इसमें इतना ज्यादा दिमाग लगाने की जरुवत नहीं है जैसे ही भारत सरकार की concerned department से authority लागू होगी और PCDA से नया circular लागू होगा वरोपी 2 का इसमें आपको clear cut आ जाएगा तब तक हमारा यही आप सबों से आग्रह है कि तमाम उलूल जुलूल कई तरह की table market मे आएंगे उन सबों पर ज्यादा ध्यान देने की जरुवत नहीं है जब table आता है हम आपके समक्ष प्रस्तूत करेंगे जो की प्रमानिक स्रोत से लिया गया होगा ततकाल आपको अंत में मैं यही बता दू कि government जो डिले कर रहे है equalization का OROP payment का minor ground पर क्योंकि यह on-revel Supreme Court में case च फिर September में लिया फिर अभी भी December में लेने का प्रयास किया जा रहा जो की Second January को भी date दिया गया है तो यह सब कई तरह की तमाम समस्याएं हैं जो की इसके रोडे आ रही है तो अब मुझे उमीद है कि हमारे सम्मानिये Supreme Court भी veterans की उनके लाब को उनके family के लाब को मद्दे नजर रखते हुए further extension से मना करेंगे और यथा सिग्र release करेंगे ताकि government तुरत release कर सके ताकि सभी बंधूओं को मिल सके तो यह OROP 2 के series में ही OROP के series में यह मेरा दूसरा प्रयास है इसी तरह से मैं OROP से सम्मंदित सभी तरह की update आपके समक्ष प्रस्तूत करते रहूंगा और आप इस channel को living happily को अबस से ही subscribe करें क्योंकि जब आप subscribe करेंगे तो हमारी channel आपके फोजी बंदू के channel को growth और development का आउसर मिलेगा जिससे हम और भी ज़्यादा प्रमानिक सूचना आपके समच प्रस्तूत कर सकते हैं और बड़ी से बड़ी team लगा सकते हैं आप जब हमारे video को like करते हैं हमारे लिए motivation होता है आपको किसी भी तरह कि अगर इस video में कमी लगा हो कुछ सलाह देना चाहते हो अब असे ही comment के जरिए लिखिए मैं बताने का प्रयास करूँगा सीखने का प्रयास करूँगा अगले video में उसे सामिल करने का प्रयास करूँगा और अंत में कि गहराईयों से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और फिर मिलूँगा इसी तरह की ओरोपी से संबंधित और स्पर से संबंधित वेलनेस से संबंधित तमाम तरह की video लेकर फिर से मिलता हूं